Hello friends, welcome to AD helpline. अगर आप में से कोई recently hit mosquito racquet purchase किया है तो आप लोग जानते हैं इसमें सिक्स मंथ्स का वारंटी मिलता है, जिसको आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के माध्यम से पा सकते हैं। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आप लोगों को यहाँ पे जो क्यूआर कोड दिया हुआ है वारंटी कार्ड में, इसको स्मार्टफोन का जो स्कैनर होता है उसे इसको स्कैन करना पड़ेगा। अगर आपका फ़ोन में स्कैनर है तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर नहीं भी है तो ये कोड स्कैन करने के बाद एक वेबसाइट खुलेगा जिसका डायरेक्ट लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहेगा। और मैं आप लोगों को बता दूं, ये रजिस्ट्रेशन आपको 10 दिन के अंदर ही करना पड़ेगा प्रोडक्ट डिलीवर होने के बाद। देखिए, मैंने कोड को स्कैन कर लिया है और यहाँ पे एक W W W dot Godrej Hit dot com slash racket उस यू आर एल को मैंने कॉपी करके गूगल क्रोम में ओपन कर लिया है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे गोदरेज हिट का जो मॉस्किटो रैकेट है उसका डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है। और यहाँ पे दो ऑप्शन है, एक है बाय नाउ और एक है वारंटी। ये है बाय नाउ और ये है वारंटी। हम लोग वारंटी सिलेक्ट कर लेंगे। Don't forget to subscribe my channel. Warranty select करने के बाद थोड़ा नीचे आना पड़ेगा आप लोगों को। यहाँ पे देख सकते हैं दो ऑप्शन है, एक है रजिस्टर फॉर वारंटी जो प्री सिलेक्ट हुआ है क्योंकि ये देख सकते हैं आप येलो बैकग्राउंड में आ गया है, और एक है claim for defects. Claim for defects अभी नहीं, पहले हम लोग रजिस्टर करेंगे, उसके बाद सिक्स मंथ्स के अंडर कोई डिफेक्ट आ गया तो हम लोग क्लेम फॉर डिफेक्ट्स ऑप्शन में जाएंगे। क्योंकि रजिस्ट्रेशन के लिए ऑप्शन प्री सिलेक्टेड था। यहाँ पे देख सकते हैं आपको कुछ डिटेल्स भरना पड़ेगा, जैसे आपका नाम, phone number, city, pin code, purchase from. यहाँ ड्रॉप डाउन मेनू से आप लोग अमेजोन, फ्लिपकार्ट जो भी है सिलेक्ट कर सकते हैं। इनवॉइस नंबर, इनवॉइस नंबर आप लोगों को बिल में मिल जाएगा, बॉक्स में बिल आता है। और परचेस्ट ऑन या डेट आपको लिखना पड़ेगा, किस दिन में आपको डिलीवरी मिला है या किस दिन में आप ऑर्डर प्लेस किया है। यहाँ पे आप लोगों को आप लोग का एड्रेस भरना पड़ेगा। उसके बाद आपको जो बिल है और इनवॉइस है उसका एक कॉपी आपको अपलोड करना पड़ेगा, जो कि जेपीजी या पीएनजी में होगा। प्रोडक्ट के बॉक्स में जो बिल आता है आप उसका एक फ़ोटो खींच के भी अपलोड कर सकते हैं। फ़ोटो क्लियर आना चाहिए, या फिर जो ईमेल में पीडीएफ फॉर्मेट में बिल आता है उसका भी स्क्रीनशॉट लेके अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद टर्म्स एंड कंडीशंस को आप एक्सेप्ट कर लेना, फिर रजिस्टर में क्लिक कर देना। चलिए मैं एक एक करके सारे डिटेल्स भर देता हूँ। पहले नाम, फ़ोन नंबर, ईमेल आईडी ये सब भर लेता हूँ। देखिए ये सब मैंने भर लिया, नाम, phone number, email ID, city, pin code etcetera. अब मैं परचेस फ्रॉम यानी कहाँ से मैंने परचेस किया था उसे सिलेक्ट कर दूंगा। इसके लिए इस ड्रॉप डाउन मेनू में जो एरो दिया हुआ है यहाँ पे टच करने पे आपको सारे जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से इसका नाम आएगा। यहाँ से आप जहाँ से भी परचेस किए थे उसे सिलेक्ट कर देना।
उसके बाद बिल में जो इनवॉइस नंबर है, इनवॉइस डेट है, ये सब डाल के यहाँ से मैंने स्क्रीनशॉट जो बिल का लिया था वो अपलोड कर दिया है। उसके बाद टर्म्स एंड कंडीशंस को सिलेक्ट कर दिया है। देखिए यहाँ पे राइट सिंबल आ गया है। इसके बाद रजिस्टर पे क्लिक करना पड़ेगा। मैंने रजिस्टर पे क्लिक कर दिया है। देखिए पेज लोड हो रहा है और थोड़ी ही देर में आपके मोबाइल पे एक फोर डिजिट का ओटीपी आ जाएगा और ये पेज रीडायरेक्ट होके एक दूसरे पेज में चला जाएगा। देखिए दूसरा पेज में रीडायरेक्ट होके हम लोग आ गए हैं। यहाँ पे पेज को आप लोग थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे आइए। नीचे आने के बाद यहाँ पे जो ओ टी पी फोर डिजिट का आया था आपका मोबाइल पे, वो यहाँ पे टाइप करके सबमिट कर दीजिए। सबमिट ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद एक नया पेज आए, आ जाएगा जहाँ पे लिखा रहेगा dear customer, we are happy to inform you that your product has been registered for warranty. In case of any manufacturing defects in the product please request for service. इसका मतलब है आप लोगों का जो वारंटी का प्रोसेस था वो फुल्ली कंप्लीट हो गया है। रजिस्टर होने के बाद सिक्स मंथ्स के अंडर आपका प्रोडक्ट में कोई गड़बड़ी आता है तो आप लोग क्लेम फॉर डिफेक्ट्स ऑप्शन में जाके क्लेम कर सकते हैं। लेकिन मेरा तो अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसलिए मैं इस ऑप्शन में नहीं जाना चाहता हूँ। अगर आपको क्लेम करना है डिफेक्ट्स के लिए तो आपको जो पहले वाला वेबसाइट था उसमें ही दोबारा जाना पड़ेगा, जो कि था W W W dot Godrej hit slash racket. वहाँ पे जाने के बाद पहली बार देख सकते थे आप लोग, यहाँ पे दो ऑप्शन था, एक था रजिस्टर फॉर वारंटी और एक है क्लेम फॉर डिफेक्ट। इस बार claim for defects pre selected है क्योंकि ये येलो बैकग्राउंड में है। इस पेज में थोड़ा नीचे आएंगे तो आप लोग देख सकते हैं आप लोगों का जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वो डालना पड़ेगा और ये मैंडेटरी है क्योंकि यहाँ पे स्टार मार्क देख सकते हैं। उसका नीचे रजिस्टर्ड ईमेल आईडी भी डालने का ऑप्शन है, तो आप इसे डाल भी सकते हैं या नहीं भी डाल सकते क्योंकि ये मैंडेटरी नहीं है। और उसके बाद आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद आप लोग रीडायरेक्ट होके एक नए पेज में चले जाएंगे, वहाँ पे आप लोगों को आपका ओटीपी डालना पड़ेगा। इससे आप लोगों का जो अकाउंट है वो वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद आपका जो प्रोडक्ट में जो भी कोई प्रॉब्लम है वो आपको सिलेक्ट करके देना होगा या फिर डिटेल सबमिट करना होगा। उसके बाद कंपनी से आपको कांटेक्ट किया जाएगा। Thanks for watching.